सर्दियों के मौसम में इतनी सारी सब्ज़ियाँ आती हैं कि लगता है बनाऊँ तो क्या बनाऊँ। और गर्मियों में दिक्कत ये है कि सिर्फ़ इतनी ही सब्ज़ियाँ आती हैं, उन्हें रोज़ कैसे बनाएँ? <laughs> रोज़ क्या बनाएँ? और हर घर में वही प्रॉब्लम होती है कि आज खाने में क्या बनाएँ, गिनती की तीन चार सब्ज़ियाँ हैं, घूम फिर के उन्हीं का नंबर आता रहता है। बस अब करना क्या है, उन्हीं सब्जियों से कुछ अलग अलग बनाना जिससे सब खुश होके खाएँ और हमें बनाने में भी कुछ चेंज महसूस हो। जैसे लौकी, कद्दू, तोरियाँ, ये तो मतलब और भिंडी, ये चार सब्ज़ियाँ रिपीटेड होंगी और हरी सब्जियों में पालक, मेथी, अब बथुए का भी कोई चांस नहीं। हरी प्याज, कद्दू और ककड़ी, ये तीन सब्ज़ियाँ हैं घर पर। अब इनसे ही मुझे बनाना है तो क्या बनाया जाए। सभी सब्जियों को अच्छे से तीन चार बार पानी में धो के साफ़ करके दूसरे बास्केट में रख दी जा रही थी मैं। अभी यहाँ पर हरी प्याज को हम स्पेन कर लेते हैं, क्योंकि ये जो हरी प्याज है जब धुल करके उसी वक्त काटो तो गीली गीली सी रहती है, लिबलिबापन आ जाता है। और फिर जब हम सब्ज़ी बनाएँगे तो ज़्यादा सा पानी रहेगा और सब्ज़ी को पकाने में टाइम ज़्यादा रहेगा, इसीलिए स्पिन करके उसको मैंने साइड में रखा है। कद्दू गर्मी की वजह से एकदम ही ड्राई सा है, मतलब थोड़ा पानी वाला कद्दू रहता है ना तो उसका टेस्ट भी अच्छा होता है और खाने में बनाने में भी मतलब वो पानी वाला जैसे ना कम पानी फिर डालना पड़ता है तो वो अच्छा बन जाता है। गर्मियों में जब भी आप ठंडाई बनाएं, ठंडाई की बहुत ही अच्छी एक टिप देना चाहती हूँ मैं, ठंडाई कभी भी इंस्टेंट उसी समय ना बनाएं, बना के आप फ्रिज में रख दो और फिर जब पीना है उस वक्त फ्रिज से निकाल के दो। एक तो आपको आइस नहीं मिक्स करना होगा तो पानी पानी सी नहीं रहेगी, प्लस जितने भी ठंडाई में मसाले होते हैं उनका फ्लेवर बहुत अच्छा आ जाता है। तो बना के रखी थी मैंने पहले से ही ठंडाई और अभी दिया है शाम के टाइम पे। कद्दू में बीजे ऊपर के जो रहते हैं मोटे मोटे वो सब हटा दिए। अगर हरे कद्दू का, हरे छिलके का कद्दू होता है तो उसे छिलके सहित बनाना अच्छा रहता है, लेकिन ये जो पीला पीला सा छिलका रहे और अलग सा एक सख्त सख्त सा मोटा सा रहे ना, वो निकाल देना ही बेहतर होता है, वो खाने में अच्छा स्वाद नहीं देता है। अदरक, हरी मिर्ची और करी पत्ता भी मैंने यहाँ पर ले लिया है। करी पत्ता के पत्ते निकाल लिए हैं, डंठल हटा दिए, हरी मिर्च को पीसेस कट कर लिए हैं और इसे मैं खलबत्ते में पेस्ट बनाऊंगी। टुकड़े करके अदरक, हरी मिर्ची, करी पत्ता और इसी के साथ थोड़ा सा ताज़ा हरा धनिया। आप चाहें तो इसमें जीरा भी डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो मैंने एक चम्मच जीरा भी डाले हैं। अब इन सबको हम कूट लेंगे। अदरक, हरी मिर्ची, जीरा और हरा धनिया। हाँ, आप चाहें तो इसमें लहसुन भी डाल सकते हैं, मैंने लहसुन नहीं डाला है क्योंकि kaddu ki sabzi मैं बिना प्याज लहसुन की ही अक्सर बनाती हूँ। अगर आप डालते हैं तो ज़रूर डाल लीजिएगा। अभी यहाँ पर सरसों का तेल गरम किया है और मैंने लिया है ये एक छोटी चम्मच पंच फोरन जीरा, सौंफ, काल, ये मेथी दाना, राई और कलौंजी। इसमें हींग डाली है और इसी के साथ जो मैंने अभी पेस्ट बनाया है मसाले का वो डाला है। और हल्दी पाउडर डालकर धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर और बहुत थोड़ा सा होममेड गरम मसाला और इसी के साथ थोड़ा सा पानी जिससे हमारे सूखे मसाले जले नहीं और तेल के साथ सब मिक्स करके एक अच्छी सी पेस्ट सी तैयार हो जाए। अब ये कद्दू के पीसेस डाल दिए हैं, इसमें नमक भी डाल देंगे और मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करके कुछ मिनट पहले भून लेंगे। और भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा गुड़ डालेंगे, हल्का सा मीठेपन के लिए। और गुड़ डाला है तो इमली का पल्प भी डालेंगे हल्के से खट्टेपन के लिए। और साथ ही मैंने यहाँ पर पानी डाला है क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है बहुत रूखा रूखा सा है कद्दू। वो पानी वाला जो थोड़ा सा ताज़ा फ्रेश कद्दू रहता है ना, उसमें पानी रहता है तो फिर पानी ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं होती है। अब ढक करके धीमी आंच में पका लिया है तो आज ये खट्टा मीठा वाला कद्दू बनेगा। और यहाँ पर हरी प्याज ड्राई हो चुकी है। गांठ जो होती है नीचे से ये जड़ है वो हटा लेते हैं और एक लेयर जो छिलके की होती है वो हटा करके पीसेस कट कर लेंगे। हरी प्याज, पूरी प्याज इस्तेमाल करेंगे हम। हरे प्याज की मैं सब्ज़ी बना रही हूँ। प्याज वाला हिस्सा भी और हरा वाला हिस्सा भी पूरा। हरे प्याज से आप पराठे बना सकते हैं, पकौड़े बना सकते हैं, हरे प्याज आलू की सब्ज़ी बना सकते हैं, हरे प्याज को थाली पीठ बना सकते हैं। बहुत सारी रेसिपीज़ मैं ऑलरेडी शेयर कर चुकी हूँ। और कद्दू की सूखी सब्ज़ी के साथ ही आप कद्दू के कोफ्ते भी बना सकते हैं, वो भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो बस अब यही है, घूम फिर के सब्जियाँ यही रहेंगी, हमें ही उनके नाम बदलने होंगे और बनाने के तरीके। तो यहाँ पर अभी सब्ज़ी मैंने खोल कर चेक की है और काफ़ी कड़ा है कद्दू, अभी पकने में टाइम लगेगा, फिर मैंने धीमी कर दी है गैस। हरा धनिया भी काट लेंगे क्योंकि मुझे दो तीन चीज़ें बनानी है और सब में धनिया पत्ता लगना है, तो इकट्ठा काट के रख लिया है। ये है छोटी छोटी पतली पतली काकड़ी, ककड़ी जो इन्हीं दिनों आती हैं गर्मियों में, और इसको सूखी सैलड की तरह भी खा सकते हैं और इसका रायता भी बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर अब मैंने फिर से खोल कर चेक किया है और काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। मैंने ऐसे प्रेस करके देखा है तो कद्दू रेडी हो चुका है। तो खट्टा मीठा ये हमारा कद्दू रेडी है और उसमें डाला है मैंने ताज़ा हरा धनिया कटा हुआ और इसे डालकर भी मिक्स कर लेंगे। kaddu ki sabzi लोहे लोहे की कढ़ाई में जो बनती है उसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है, खासकर जब भंडारे में बनती है या शादी ब्याह में बनती है बड़ी कढ़ाई में। बहुत ही अलग सा टेस्ट होता है, वो हम अपने घर में भी खाते वक्त याद करते हैं। अब मैंने यहाँ पर कढ़ाई रखी है, सरसों का तेल गरम किया है, जीरा डाले हैं, हरी मिर्ची डाली है, हींग डाली है और एक आलू के पीसेस कट करके उसमें नमक और हल्दी डाल दी है। अब पहले आलू को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे।
hare pyaz ki sabzi को मैं हरी मूंग के साथ बना रही हूँ। ये हरी मूंग भिगो कर स्प्राउट्स तैयार करते हैं और स्प्राउट ये हरी मूंग और हरा प्याज, ये बहुत जल्दी बनती है सब्ज़ी। मैं अक्सर ये सब्ज़ी सुबह बनाती हूँ टिफ़िन के लिए, शुभम को देने के लिए, और ब्रेकफास्ट में पराठे के साथ ये सब्ज़ी कमाल की लगती है। पर सुबह सुबह मेरा कई बार शूटिंग करना नहीं होता, आज मैंने रात में बनाई है तो दिखा रही हूँ आपको। अब बहुत जल्दी बनती है। जैसे आपने हरी प्याज छौंकी और स्प्राउट्स मूंग मिक्स किया, सिर्फ हल्दी और नमक डाला है मैंने और कोई मसाले नहीं डाले, कुछ भी नहीं, ना धनिया पाउडर ना लाल मिर्ची, क्योंकि वो हरी मिर्ची का तीखापन और नमक और हल्दी और ये मूंग स्प्राउट्स और हरी प्याज, बहुत टेस्टी और हेल्दी सब्जी होती है। दाल राइस के साथ लंच में भी अच्छी लगती है, ब्रेकफास्ट में भी अच्छी लगती है। अब यहाँ पर मैंने अगारो का मल्टी फंक्शनल ब्लेंडर, Chopper और Slicer मिक्सर का यूज़ करके यहाँ पर जो ककड़ी थी उसको मैंने ग्रेट कर लिया है और बस वही ब्लेड लगाई थी जिससे ग्रेटर वाली प्लेट, और ये ग्रेट हो चुका है। तो मिनटों में ये हमारी ककड़ी ग्रेट हो गई। इसका मैं बनाऊंगी रायता। वैसे सैलड में भी बहुत अच्छा लगता है, इसकी कोशिम्बीर भी बहुत अच्छी बनती है, मतलब उसमें टमाटर प्याज वगैरह मिक्स करके। अभी मैंने एक कप ली है फ्रेश दही इस डोंगे में और इसमें डाली है ककड़ी ग्रेट किया हुआ, भुने जीरे और सौंफ का पाउडर, इसी के साथ ही रायता मसाला, सूखे मसालों के साथ ही मैंने यहाँ पर कुटी हुई लाल मिर्ची भी इसमें डालूंगी, बहुत अच्छा लगता है। और नमक स्वाद के अनुसार डाल दिया है। आप चाहें तो इसमें तड़का भी लगा सकते हैं, मैंने तड़का नहीं लगाया है। और ऊपर से डाला है ताज़ा कटा हुआ धनिया पत्ता और इन सभी को मिक्स कर लेंगे। रायते मसाले में पुदीने मैंने सुखा के डाले थे, तो इसलिए जब भी मैं डालती हूँ तो पुदीने का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है फ्रेश। और ये रायता तैयार। ये ककड़ी का रायता बहुत ही सिंपल और बहुत टेस्टी लगता है, बस दही फ्रेश होनी चाहिए, खट्टी ना हो तो खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है। यहाँ पर ये हरी मूंग और hare pyaz ki sabzi रेडी है। मैंने एक आलू भी डाला है क्योंकि शुभम को आलू निकाल के खाने होंगे <laughs> इसलिए। और ताज़ा कटा हुआ धनिया पत्ता लास्ट में डालेंगे, मिक्स करेंगे। गैस ऑलरेडी बंद है। ये सब्ज़ी रेडी हो गई। कोई मसाले नहीं डाले हैं मैंने, आप चाहें तो डाल सकते हैं। जैसे सिंपल आलू की सूखी सब्ज़ी बनती है या मूंग स्प्राउट्स बनाते हो आप एकदम हल्दी नमक वाले, वैसा ही टेस्ट लगता है। तो ये भी मैंने ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब सारे बर्तन भी क्लीन हो चुके हैं, कढ़ाइयाँ धो के और पोंछ के रख देंगे। आयरन की कढ़ाई में खाना बनाना बहुत अच्छा लगता है, हेल्दी कुकिंग के लिए तो बेस्ट है, लेकिन उनको पोंछना भी बहुत ज़रूरी रहता है। और अगर कई बार तो होता है कि चलो नहीं भी रखा है पोंछ के तो भी जंग ना लगे, लेकिन ऐसा चांस ही क्यों लो, ट्राई करके रखो तो बढ़िया रहता है।
और अब आटा तैयार, बनेंगे रोटी, पराठे या पूरी, क्या बनाऊँ ऐसा पूछा मैंने घर में। kaddu ki sabzi बनती है तो पूरी ज़रूर बनाती हूँ मैं अक्सर, और बूंदी का रायता, लेकिन आज सारा कुछ मेन्यू चेंज है। <laughs> पूरी नहीं, पराठे की फरमाइश हुई है, तो फिर पराठे सेक रही हूँ मैं। और कल ही हम लोगों ने जिक्र किया था, मैंने आपसे पूछा था कि पंचफोरन का इस्तेमाल कौन-कौन सी सब्जियों में करते हैं। ज़्यादातर वोटिंग हुई थी, ज़्यादातर लोगों के कमेंट्स थे कि हम कद्दू में ज़रूर डालते हैं, और भी बहुत सारे नाम बताए सबने, लेकिन कद्दू में हर कोई डालता है। और वाकई में kaddu ki sabzi में पंचफोरन का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। और पराठे सीख चुके हैं और बस अब थाली लगा रहे हैं। तो दिन में बना था दाल चावल, इसलिए मैंने दाल रात में नहीं बनाई है, तो चावल जो बचे हुए थे वो गर्म किए हैं अभी। पराठे हैं, jeera rice है, kaddu ki sabzi है, हरी मूंग प्याज की सब्जी है <laughs> और kakdi raita और साथ में gajar halwa. तो हमारा डिनर थाली रेडी। आप सभी लोग इन दिनों गर्मियों में कौन-कौन सी सब्जियां ज़्यादा मंगवाते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा। और क्या आपने कभी kaddu kofte खाए हैं, मुझे बताइएगा। मैंने लास्ट टाइम भी बनाया था और मैं पहले भी बनाती हूँ, kaddu kofte भी बहुत अच्छे लगते हैं। तो कद्दू की बारी आती <laughs> रहेगी, लौकी अब आएगी घर में, अभी कद्दू हो चुका है ना, तोरई और लौकी आएंगी। अब वही है कि बनाओ तो क्या बनाओ जो बच्चों को अच्छा लगे, मुझे ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching, bye bye, thanks.